हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस लेक्चर में जिसमें हम लोग देखने जा रहे हैं machiavelli. तो चलिए शुरू करते हैं। टाइम पीरियड क्या था machiavelli का? तो 1469 से 1527। कहाँ से बिलोंग करते थे machiavelli? तो इटली से। और इनको फादर ऑफ यूरोपियन सेकुलरिज्म भी बोला जाता है। और एक जो कोट जिसके लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है वो है एंड जस्टिफाइज द मीन्स। अब 1469 से 1527 तक के बीच में सोसाइटी में चल क्या रही थी, तो ये जो पीरियड था वो ट्रांजिशन का पीरियड था। सोसाइटी मेडिवल एज से मॉडर्न एज की तरफ ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म हो रहा था। मेडिवल एज में क्या था, तो पॉलिटिक्स में रिलीजन का पूरा इन्फ्लुएंस था, यानी कि पॉलिटिक्स चर्च, पॉलिटिक्स, जो पॉलिटिक्स था वो चर्च से डायरेक्टली इन्फ्लुएंस्ड था। तो वहाँ जो रैशनल थिंकिंग थी वो बहुत ही ज़्यादा कम हो गई थी। लेकिन मॉडर्न एज में क्या हुआ, रैशनल थिंकिंग को बढ़ावा मिला और इसी को क्या बोला जाता था, रेनेसा बोला जाता है। अ, और इस टाइम पे क्या हो रहा था, तो यूरोप में नेशन स्टेट फॉर्म हो रहे थे, नेशन स्टेट इमर्ज कर रहे थे। इस टाइम पे इटली का क्या कंडीशन था, तो इटली हाउस डिवाइडेड था और यहाँ का जो सोसाइटी था वो हाईली करप्ट सोसाइटी बोला जाता है। और यहाँ पे जो अथॉरिटी, रूल की अथॉरिटी वो किसके पास थी, तो चर्च के पास थी। चर्च इस टाइम पे हाईली करप्ट इंस्टीट्यूशन था। machiavelli कंसीडर करते हैं कि चर्च ही जो इटली में जितने भी प्रॉब्लम्स थे सभी का जो एक रीज़न था वो चर्च ही था। Not only corruption is because of the church, but Italy could not be unified into one nation state because of interference of church in politics. Machiavelli, अब machiavelli के बारे में हम लोग देखते हैं तो इन्होंने वेरियस political ऑफिसेज संभाले थे, जैसे डिप्लोमेट थे ये फ्लोरेंस में, कोर्ट ऑफ फ्रांस में, और इनका जो एक्सपीरियंस था वो बहुत ही अच्छा था एज अ डिप्लोमेट। इनको रियलिस्ट बोला जाता है। रियलिस्ट किसको बोलते हैं, तो जो रियलिज्म में बिलीव करता है, आइडियलिस्ट चीज़ों पे ना बिलीव करे, जो रियल, रियलिज्म में बिलीव करता है उसको रियलिस्ट बोलते हैं। इन्होंने machiavelli ने जो पॉलिटिक्स का रियलिटी है उसको, उसको बताया है, लेकिन ये आयरनी है कि इनको रियलिटी बताने के लिए क्रिटिसाइज़ किया जाता है। मैकियावेलिज्म को एक रॉन्ग वर्ड माना जाता है पॉलिटिक्स में। डेनिंग्स का ये कहना है कि it is a paradox that everyone practices Machiavellism in politics but no one acknowledges him as Machiavellism. अब machiavelli के कुछ वर्क थे, वो क्या कहते हैं, तो the prince इनका बहुत ज़्यादा फेमस बुक है। इसमें इन्होंने बताया है कि जो करप्ट सोसाइटी है उसको कैसे रूल करना चाहिए प्रिंस को, और इसको बेस्ट बुक माना जाता है स्टेट क्राफ्ट को लेकर। ये एक मैनुअल है अगर कोई रॉयल सोसाइटी से नहीं बिलोंग करता है और वो पॉलिटिक्स को ज्वाइन करना चाहता है, और ज्वाइन ही नहीं, वो अगर पावर में रहना चाहता है, रिमेन कंटिन्यू करना चाहता है पावर को, तो उसके लिए the prince book को मैनुअल माना जाता है।
इनका दूसरा जो बुक था वो था डिस्कोर्स। इसमें इन्होंने बताया है कि रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के थ्रू भी रूल किया जा सकता है, जैसे एरिस्टोटल बताते हैं, लेकिन ऐसा रूल करने के लिए जो सोसाइटी होना चाहिए वो करप्ट नहीं होना चाहिए, या बल्कि वर्चुअस सोसाइटी होना चाहिए। तो इंट्रोडक्शन में बस इतना ही। आशा करते हैं आपको इतना समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।